नमस्कार जनता टीवी देखें आप और मैं हूँ आपके साथ रितेश कुमार गौतम और बुलिटिन का आगास करेंगे इस वक्त की बड़ी जानकारी के साथ राज्य सभाज चुनावों को लेकर तारीखों का एलान चुनावायों की और से कर दिया गया है 27 परवरी को राज्य सभा के चुनाव होंगे और उसी दिन वोटों की गिनती भी होगी और आपको ये भी बता दें कि हरियाना की एक सीट बीस में शामिल है हिमाचल प्रदेश की भी एक सीट पर राज्य सभा का चुनाव 27 तारीख को होगा 15 राज्यों की कुल 56 सीटों पर होंगे राज्य सभा के चुनाव तो बड़ी खबर एहम जानकारी लोग सभा चुनाव से पहले 56 राज्य सभा की सीटों पर चुनाव होगा 27 परवरी को 15 राजियों की 56 सीटों पर होगा राजिसभा का चुनाव हरियाना और हिमाचल प्रदेश की भी एक एक सीट इन 15 राजियों में शामिल है जहां पर 27 तारीख को अगले महीने राजिसभा के चुनाव संपन होंगे तो राजिसभा चुनावों का बेगुल बच चुका है और आपको ये भी बता दें कि इसके ठीक बात देश में आम चुनाव यानि लोग सभा के चुनाव भी होने जा रहे हैं और उससे पहले राजिसभा के चुनाव होंगे और कई महतपूर्ण सीटे इसमें शामिल हैं जिसमें हर्याना और हिमाचल प्रदेश की भी एक सीट शामिल है